हेलो दोस्तों, welcome back to apps ki Duniya YouTube channel. दोस्तों आज मैं बताऊंगा जो आपके फ़ोन के गैलरी है, अगर आपके फ़ोन से गैलरी से 10 साल पहले या 5 साल पहले या कितने साल पुराना फ़ोटो क्यों ना हो, अगर आपने जानबूझ के गलती से डिलीट कर दिया था photo video, वही photo video जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको लग रहा है काश वो photo video मिल जाता। दोस्तों आज मैं आपको 100 टू 100% गारंटी देता हूं, इस वीडियो को अगर थोड़ा टाइम निकल के अगर देखोगे तो 100% है आपका जो भी लाइफ टाइम का जो भी फोटो डिलीट हुआ है वो photo video को आप रिकवर कर सकते हो। और ये 100 टू 100% वर्किंग है, तो इसीलिए आपको बता रहा हूँ इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूँ आपका ही इस यूट्यूब चैनल Apps ki Duniya में। दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम के चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
दोस्तों वीडियो ध्यान से देखना और एक बार बता रहा हूँ, जैसे मैं गैलरी ओपन करता हूँ, गैलरी ओपन करने के बाद कुछ यहाँ पे फ़ोटो देख सकते हो। तो इन सब फोटो को मैं आपके सामने यहाँ पे क्या करता हूँ, पाँच फ़ोटो छः फ़ोटो छः फ़ोटो सिलेक्ट किया और यहाँ से मैं क्या करता हूँ डिलीट कर देता हूँ। जैसे delete six photos from album, जैसे डिलीट कर दिया, फ़ोटो डिलीट हो गया, ठीक है। और यहाँ पे अभी फ़ोटो कहीं पे भी नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ से डिलीट हो गया। और आज मैं यही बताऊंगा, अगर आपके फ़ोन से गैलरी से या कहीं से भी आपने गलती से या जानबूझ के कोई भी फ़ोटो डिलीट किया या वीडियो डिलीट किया, उसको आप कैसे रिकवर कर सकते हो, उसको कैसे आप वापस ला सकते हो। तो ध्यान से देखना सही ऐप कौन सा है, क्योंकि बहुत लोग बताते हैं जो सही ऐप है लेकिन काम नहीं करता है, उसमें पैसा लगता है। लेकिन ये देखो, सबसे पहले आपको करना क्या हो, जो वीडियो देख रहे हो इसी खुशी में पहले वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आपको सब्सक्राइब करके इसके साथ बेल आएगा, ये ऑल वाला बेल पे आपको दबा के रख देना है। और जो वीडियो देख रहे हो सिंपली नीचे कमेंट बॉक्स आएगा, यहाँ पर आपको एक कॉमेंट कर देना है फोटो एंड फिर लिख देना है आपको वीडियो, फोटो एंड वीडियो, फिर लिख देना है आपको रिकवर। बस ये एक कमेंट आपको कर देना है। जैसे ही दोस्त लोगों ने कमेंट किया देख सकते हो, तो यहाँ पे आपको भी कमेंट करना है फोटो एंड वीडियो रिकवर। जैसे ही ये कमेंट कर दोगे तो दोस्तों आपको अभी एक ऐसे ऐप इंस्टॉल करना है जो बिल्कुल फ्री है। और ये ऐप कौन सी है ध्यान से देखो, जो वीडियो देख रहे हो वीडियो के टाइटल में क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन में App Link दे दिया, आप यहाँ से डिस्क्रिप्शन से App Link में क्लिक करके इस ऐप को आपको आसानी से मिल जाएगा और ये ऐप को आप इंस्टॉल कर सकते हो। दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। जैसे ही ऐप को पहली बार इंस्टॉल करते हो, इंस्टॉल करने के बाद ओपन करते हो तो इस तरफ से आता है। फिर सिलेक्ट लैंग्वेज, आपको क्या करना है इंग्लिश कर देना है। कर देने के बाद राइट कर देना है। जैसे कि ये मेरा फ़ोन है, पिछले तीन साल से मैं इस फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ जो कि Xiaomi Mi का फ़ोन है। तो अगर आपके पास कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन हो फिर भी चलेगा। अगर दो साल तीन साल हो गया है और उसी दो साल तीन साल या दस साल पुराना भी है फिर भी वही फ़ोटो वापस ला सकते हो। जैसे कि यहाँ पे Deleted photo recovery आता है और फिर दूसरा आता है यहाँ पे, जैसे यहाँ पे देख सकते हो। तो जैसे इसमें क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है। जैसे ही अलाउ कर दोगे, कर देने के बाद अभी मैं पहले photo recover करूँगा। जैसे photo recovery, और आपके सामने मैंने पहले ही छः फ़ोटो को डिलीट किया था और वही फ़ोटो फिर से वापस लाऊंगा। तो मैं क्या करता हूँ, टैप टू स्टार्ट स्कैनिंग। तो आपको भी यही सेम टू सेम करना है। जैसे आप टैप टू स्कैनिंग में क्लिक करोगे और ये अगर आपका फ़ोन पुराना है, तीन साल हो गया या पाँच साल हो गया, तो उस टाइम ज़्यादा टाइम लगेगा। मान के चलो दस मिनट या पाँच मिनट टाइम लगेगा। जैसे कि अभी मैं पिछले तीन साल से इस फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ और पूरा स्कैनिंग हो रहा है। लगभग मुझे लगता है तो पंद्रह हज़ार या दस हज़ार फ़ोटो शायद डिलीट कर दिया। तो अभी ये पूरा स्कैनिंग होने दो। जैसे कि अभी पूरी तरह से तीन मिनट हो चुके हैं और स्कैनिंग हुआ है सेवेंटी फोर परसेंट, जो कि स्कैनिंग हो रहा है। अभी भी मैं पूरा हंड्रेड परसेंट स्कैनिंग होने के बाद दिखाता हूँ। वाओ, जैसे कि अभी देख सकते हो 96 परसेंट हो चुके हैं और अभी भी फ़ोटो स्कैनिंग हो रहा है, क्योंकि तीन साल में मैंने जितना भी फ़ोटो डिलीट किया था यहाँ पे स्कैनिंग हो रहा है, जो कि 13,400 बाप रे अभी भी हो रहा है। और ये आपको भी इंतज़ार करना है, चाहे पाँच मिनट लगेगा या दस मिनट लगेगा, आपको इंतज़ार करना है, ठीक है। अगर आप पुराना फ़ोटो को वा, वापस लाना चाहते हो तो आपको पेशेंस रखना बहुत ही ज़रूरी है। और जैसे कि मेरा स्कैनिंग हो रहा है अभी भी नाइन्टी एट परसेंट हो चुका है। और फाइनली दोस्तों, जैसे कि अभी मोरी जो मैं स्कैनिंग किया, ये पूरी तरह से आपका सात मिनट समय लगा है मेरा, और मैंने वीडियो को पोस्ट किया था ताकि आपका टाइम पास ना करो। और यहाँ पे देख सकते हो photo recovery फिनिश्ड हो गया है। और मैंने तीन साल में कितना फ़ोटो डिलीट किया था, eighteen thousand ninety two photo. चलो आपको करना क्या है, स्कैनिंग हो जाने के बाद फिनिश करने के बाद व्यू पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही व्यू पे क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे सारा का सारा हिस्ट्री खुल के आ जाएगा। जैसे मैंने Whatsapp में पिछले तीन साल में कितना फ़ोटो डिलीट किया देखो 6228, और लाइन करके मैंने एक फोल्डर था उसमें भी, उससे भी मैंने 378 फ़ोटो डिलीट किया। और यहाँ पे Instagram से पाँच फ़ोटो डिलीट किया क्योंकि मैं Instagram ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ। और फिर यहाँ पे गैलरी से देखो, जो आपको बताया था गैलरी से फ़ोटो डिलीट कर दिया तो यहाँ पे मिल जाएगा जैसे 2337। तो अभी मैंने आपके सामने कुछ फ़ोटो डिलीट किया था, याद है आपको छः फ़ोटो, तो यहाँ पे इमेज स्केच में आपको मिल जाएगा। तो आपको इसमें क्लिक करना होगा। जैसे इसमें क्लिक करोगे एक ऐड आएगा, आपको मैं बता दूं ऐड से आप घबराओ मत, सिर्फ पाँच सेकंड का ऐड होगा और ऐड देखोगे तभी जाके फ्री में मिल जाएगा। तो आपको ऐड को देखने के बाद हटा लेना है। हटा लेने के बाद यहाँ पे देख सकते हो वन टू शो थंबनेल्स, तो आपको यहाँ पे इसको भी शो कर देना है और यहाँ पे शो पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे जो जो फोटो देखो, अभी थोड़ी देर पहले जो फोटो डिलीट किया था चार फोटो यहाँ पे आपके सामने आया है। जैसे कि एक ये फोटो, ये देखो ये फोटो डिलीट किया था, तो ये फोटो अभी मैं रिकवर करूंगा। कैसे, सिंपली रिकवर में आपको क्लिक कर देना है। और ये फोटो कब मैंने डिलीट किया था, ये लास्ट जब फोटो डिलीट किया था फिर से रिकवर किया था और डेट भी आ गया है। देखो 17 अगस्त 2021 को ये मैंने फोटो डिलीट किया था। फिर अभी मैं इसको रिकवर करूंगा, सिंपली रिकवर पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे वॉच एड, जो कि बिल्कुल फ्री में, क्योंकि बहुत लोगों को लगता है पैसा देना होता है, ऐसा नहीं है। इस ऐप में सिर्फ आपको वॉच एड में क्लिक कर देना होगा। जैसे वॉच एड में क्लिक करोगे तो लोडिंग एड्स होगा, तो एक ऐड सिर्फ पाँच सेकेंड का ऐड होगा और ये पाँच सेकंड का ऐड को देख के आपको इस फोटो को रिकवर करना है। जैसे ऐड को देख, देख लोगे फिर यहाँ पे ये देखो रिकवर, रिकवरिंग हो रहा है।
ठीक है। और ये देखो फाइल्स रिकवर्ड हो चुका है, ठीक है। एक फ़ोटो रिकवर हुआ है। अभी मैंने चार, तीन, चार फोटो, पांच फोटो डिलीट किया था। जैसे कि ये दूसरा फोटो ये था, ये भी अभी मैं रिकवर में क्लिक करता हूँ। आपको भी सेम प्रोसेस से इसी तरह से वॉच ऐड पे क्लिक कर देना है। जैसे वॉच ऐड पे क्लिक करोगे तो ऐड तो आएगा ही, क्योंकि ये फ्री ऐप है और ऐड भी सिर्फ पाँच सेकंड का ऐड होता है। और ये ऐड देखने के बाद आपका फ़ोटो रिकवर होगा, ये आप ध्यान से सुन लो। और जैसे यहाँ पे करोगे फिर यहाँ पे ये देखो recovering, it may take few seconds to recover. ये देखो रिकवर हो गया है, दो फोटो रिकवर हुआ है। अभी मैं और फोटो था जैसे नीचे होगा, अभी जो आपके सामने मैंने डिलीट, हाँ ये देख सकते हो ये एक फ़ोटो था जो कि आपके सामने मैंने डिलीट किया था। तो ये फ़ोटो डिलीट हुआ था पंद्रह अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, कब डिलीट किया था ये भी मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको भी आप रिकवर कर सकते हो। अगर आपको रिकवर करने के लिए थोड़ा टाइम ले रहा है तो कोई बात नहीं, आपको वॉच ऐड पे क्लिक करो और वॉच ऐड देखो, फिर रिकवर हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों ये बिल्कुल फ्री में आपको बता रहा हूँ, कोई भी पैसा नहीं देना होता है, बस ऐड को देखना है, ऐड को देखने के बाद फिर फोटो अपने आप रिकवर होता है। ये देखो रिकवरिंग, ये देखो जीरो टू वन परसेंट और फोटो रिकवर हो जाएगा, हो गया है। अभी सक्सेस हो गया। अभी मैं सिंपली बैक करता हूँ और फिर से बैक करता हूँ, ये रिकवर को हटा के फिर यहाँ पे ये देखो ये सिर्फ फोटो का आया है। अभी मैं सिंपली बैक करता हूँ, यहाँ पे एग्जिट पे क्लिक करता हूँ और एग्जिट पे क्लिक कर देने के बाद फिर इस तरफ से आएगा फाइल रिकवरी, जैसे डिलीटेड फोटो, फिर वीडियो रिकवरी। तो आपको भी सेम प्रोसेस है, वीडियो भी रिकवर कर सकते हो, फिर ऑडियो रिकवर कर सकते हो, इस तरफ से रिकवर कर सकते हो।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव प्रूफ के साथ दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से आप आपके फ़ोन से जो भी photo video डिलीट किया था इसी तरह से रिकवर हो जाएगा। जैसे कि मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया ये, और ये बिल्कुल फ्री ऐप है। इस ऐप का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप इस ऐप को एक बार यूज़ तो करो, फिर आप मुझे कहना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे अगले दिन अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।